आज मैं बना रही हूँ गुड़ और Murmure Ke Ladoo, जो बहुत टेस्टी बनते हैं, एकदम क्रिस्पी बनेंगे, मार्केट से भी बहुत अच्छे बनते हैं। घर पर इस तरीके से बनाएं तो सर्दियों में इस तरह का खाना बहुत अच्छा लगता है। तो चलिए इसको बनाना हम शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने एक कढ़ाई ले ली है, इसमें मैं डाल देती हूँ तीन कप मुरमुरे। इस तरीके से डाल दिए हैं मैंने तीन कप मुरमुरे। और अब हम इसे लगातार चलाते हुए भूनेंगे, तीन से चार मिनट भूनेंगे तो ये बिल्कुल अच्छे से क्रिस्पी हो जाएंगे। गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखा है, लो फ्लेम में ही हमें इसे भूनना है। तो अब चेक करते हैं तीन चार मिनट बाद, तो देखें बिल्कुल अच्छा सा क्रिस्पी हो गया है ये। ये देखिए इस तरीके से ज़्यादा नहीं भूनना है हमें, बस इतना ही इसे भून के तैयार करना है हमें। हम इसको एक बर्तन में अलग से निकाल लेते हैं। फिर से मैंने वही कढ़ाई ली है, इसमें मैंने एक चम्मच घी डाल दिया है और घी को हम अच्छे से गर्म कर लेते हैं। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे गुड़। तो मैं ने लिया था तीन कप मुरमुरे और एक कप गुड़। ये परफेक्ट मेजरमेंट है इसके लिए। और आप ज़्यादा बनाना चाहते हैं तो क्वांटिटी आप अपने हिसाब से ज़्यादा कर सकते हैं। तो इसको हम लगातार चलाते हुए गुड़ को अच्छे से मेल्ट करेंगे। घी मैंने इसलिए डाला है, एक तो हमारे लड्डुओं का टेस्ट बढ़ जाएगा और ऊपर से ये बहुत बढ़िया फ्लेवर देगा इसको। तो इसे हमें लगातार चलाते हुए गुड़ की हमें अच्छी सी चाशनी बनानी है इस तरीके से। ये देखिए बिल्कुल छोड़ना नहीं है, इसको लगातार चलाते रहना है। और गुड़ में जब अच्छा सा उबाल आ जाएगा तब तक हमें इसे पकाना है और ज़्यादा भी नहीं पकाना है, नहीं तो क्या होता है हमारे लड्डू कड़क बन जाएंगे। एक बार हम इसको पानी में एक दो ड्रॉप डाल के चेक करते हैं। जब ये ठंडा हो जाएगा उसके बाद हम इसे हाथों से निकाल के चेक करेंगे। अभी ये देखिए एकदम अच्छा सा टूट नहीं रहा है, हल्का सा चिपचिपा रहा है, तो हमें इसको थोड़ा सा और पकाना पड़ेगा। तो हम इसे तीन दो तीन मिनट और पकाएंगे और चलाते रहेंगे। अब ये बिल्कुल अच्छे से फूल गया है, देखें तीन चार मिनट बाद काफ़ी अच्छा झाग आ गया है इसमें। तो हमें ज़्यादा नहीं पकाना है, नहीं तो हमारे जो लड्डू हैं एकदम सख्त और कड़क बन जाएंगे। अगर कम पकाएंगे तो ये दांतों में चिपकने लग जाएगा। तो इसके बाद हम इन्हें भुने हुए मुरमुरे को इसमें डाल देते हैं और गैस का फ्लेम मैंने बंद कर दिया है। और इसे हम लगातार चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लेते हैं गुड़ और मुरमुरों को। आप इसमें इस टाइम पे कटे हुए कोई भी ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं अगर आपको पसंद है, तो मैं नहीं डाल रही हूँ, मैं केवल मुरमुरे ही डाल रही हूँ। और ये बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो गया है। और हमें इसको ठंडा नहीं करना है, हल्का सा ठंडा करें तो फटाफट इसके लड्डू बनाएंगे। अगर एकदम ठंडा हो जाएगा तो फिर इसके लड्डू बांधना मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि ठंडे में ये बिखर जाएगा, लड्डू नहीं बनेंगे, ये सख्त हो जाएगा। तो जैसे ही हल्का सा गर्म हो तो हम हाथों में घी लगाएंगे इस तरीके से थोड़ा सा, और इसके हम लड्डू बनाएंगे। गरम गरम में ही लड्डू बनाना है हमें। अगर ये फटाफट लड्डू नहीं बने गरम में तो ये ठंडा होने के बाद इस तरीके से एकदम बिखर जाएगा, तो इसके जो हैं लड्डू बंध नहीं पाएंगे अच्छे से।
तो हमें हल्का गरम गरम में ही इसके लड्डू बना के तैयार करने हैं। लड्डू का साइज़ अपने हिसाब से छोटा बड़ा आप रख सकते हैं। तो ये लड्डू बन गया है, देखें एकदम परफेक्ट है। तो इसे हम प्लेट में रख लेते हैं और इसी तरीके से हम सारे लड्डू बना के तैयार कर लेंगे। बहुत ही आसान तरीका है, बहुत जल्दी बन जाते हैं। मार्केट में से जब हम लाते हैं तो काफ़ी महंगा देते हैं, लेकिन वो बहुत उसमें मिलावट होती है, साफ़ तरीके से नहीं बनाते हैं। मेरा वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।